आलू मटर गोभी की सब्ज़ी एक अलग अंदाज में बनाएंगे जो बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार बनकर रेडी होगी। रेसिपी बनाने के लिए 2 कप पानी को पहले उबाल लेते हैं। इसमें मैं 1 पाव आलू डाल रही हूँ। छोटे वाले आलू हैं, इन्हें छील कर डाल देते हैं। 5 मिनट के लिए इसे मीडियम फ्लेम पर पकने देंगे। फिर इसमें हम डाल देंगे 1 कप फूल गोभी। हरी मटर है, इसे छिलकों के साथ डाल देते हैं, ये भी 1 पाव है। 2 डालेंगे टमाटर, 12 से 15 लहसुन की कलियां डाल लेते हैं। 1 इंच का अदरक का टुकड़ा है, इसे पतले स्लाइसेस में काट कर डालेंगे। एक सूखी लाल मिर्च डालेंगे, ढक्कन लगा देते हैं और मीडियम फ्लेम पर ये सब्जियों को पक जाने देते हैं और 5 मिनट के लिए। 5 मिनट बाद ढक्कन हटाएंगे, सारी सब्जियों को हम निकाल लेते हैं। अब हरी मटर को हम छील लेंगे, इसे अलग रखते हैं। टमाटर है, टमाटर को भी हम छील लेते हैं, इसके सारे छिलके निकाल लेंगे। टमाटर को डालेंगे ग्राइंडिंग जार में। अदरक लहसुन मिर्च को भी हमें ग्राइंड करना है। साथ ही इसके 4 लौंग और आधा चम्मच काली मिर्च डाल लेते हैं। इस मसाले को हम पीस कर इसका अच्छा सा एक पेस्ट बनाएंगे और इसे साइड पर रखते हैं। अब पैन में डाल लेना है 3 बड़े चम्मच तेल। इसमें उबले हुए आलू डाल लेते हैं। आलू को हम फ्राई करेंगे, अच्छा सा इस पर गोल्डन कलर आ जाए तब तक आलू को फ्राई कर लेना है। फिर इसमें हम फूल गोभी डालेंगे और आधा चम्मच डाल लेते हैं कश्मीरी लाल मिर्चों का पाउडर, 1/4 चम्मच डालेंगे हल्दी का पाउडर, आधा चम्मच डालेंगे नमक। फ्लेम को हाई कर लेना है और हाई फ्लेम पर सारी चीज़ों को चलाते हुए हमें फ्राई कर लेना है। अब आलू गोभी को हम निकाल लेंगे एक प्लेट में। इसी तेल में अब डालेंगे आधा चम्मच ज़ीरा, एक तेज़ पत्ता डाल लेते हैं। ज़ीरे को चटक जाने देंगे तेल में। फिर इसमें हमें डाल लेना है एक मीडियम साइज़ की प्याज बारीक चॉप की हुई। प्याज को तेल में चलाते हुए पका लेना है। प्याज पर हल्का गोल्डन कलर आने लगे, इसके बाद हम मसाला डाल लेते हैं जो हमने रेडी किया हुआ है। मसाले के साथ ही इसमें जाएगा 1 चम्मच धनिया का पाउडर, 1/4 चम्मच है हल्दी का पाउडर, 1 चम्मच है लाल मिर्च का पाउडर, 1 चम्मच है ज़ीरे का पाउडर और नमक अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें डाल लेते हैं। सारी चीज़ों को मिक्स करना है। मसालों की हमें अच्छी तरह से भुनाई कर लेना है। मसाले से जब तेल सेपरेट होने लगे तब हम फ्लेम को लो करेंगे और लो फ्लेम पर आधा कप अच्छी तरह से फेंटा हुआ दही डाल देते हैं। दही को मसाले के साथ मिक्स कर लेना है। फिर से मसाले की भुनाई करने पर जब आप देखें कि तेल सेपरेट होने लगा है, हम इसमें हरी मटर डाल देते हैं। आलू गोभी फ्राई किया हुआ भी डाल देना है। अब सारी चीज़ों को अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेते हैं। पानी हमें वही डालना है जिसमें हमने सब्जियों को उबाला था। तो करीब आधा कप पानी यहाँ पर डालकर अच्छी तरह से इसे मिक्स करना है। ढक्कन लगा देना है। ढककर सब्जी को पक जाने देना है करीब 10 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर। सारी सब्जियां पककर अच्छी तरह से नर्म हो जाए, इसके बाद हम ढक्कन हटा लेंगे।
आधा चम्मच इसमें गरम मसाले का पाउडर डाल लेते हैं। थोड़े से बारीक चॉप किए हुए धनिया के पत्ते ऐड कर लेंगे। सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। बहुत ही खुशबूदार, मज़ेदार और अलग से अंदाज में बनी हुई आलू मटर गोभी की सब्ज़ी बनकर रेडी हो गई है। ये टेस्टी सब्ज़ी को आप रोटी पराठों के साथ सर्व कीजिए, खिचड़ी या दाल चावल के साथ भी ये बहुत ही मज़ेदार लगेगी।